तमस्कार दोस्तों आप सबको ममता की जिन्दगी में प्यार और ममता भरी स्वागत है मैं हूं ममता शंकरी अज का बलाग शुरिया कर रही हूं आपकर शूरे को अलग है नहीं बनाते है दुपेर का सांबर है चावल रख्शानियों और डशारा को भी चावल ही खोई है रोटी वाटी नहीं है और एक सब्जी बनाना चाहते हूं मैं सब्जी बनाने जा रही हो भी सूखा सब्जी जो सब्जी में बना रहे हूं वह रेल सब्जी है मतलब सभी जगा नहीं मिलती है सभी लोगों को पता नहीं है वह वाला सब्जी है वह हमारे काउं से लेका ही हूं तो आपको दिखाऊंगी वीडियो बनाऊंगी में कैसे बनाऊंगी रेस्यपी दिखाऊंगी अब देख लेजिए किया है वह सब्जी वह सेयख के लिए बहुत अच्छे हैं बहुत अच्छा माना जाता है हमारे और किडनी स्टोन के लिए इसलिए जबताती हुआ चो गर्मने वाला सब्जी तरह बना जिशे सब्जी विचताती हूँ आपको सब्जी दिखाजीं मैं एक कौन सा सब्जी अब बता सकते हैं कि यह केले का फूल है केला खाते हैं फल काते हैं उसका फूल से भी हम बनाते हैं विटमिन ची है इसमें अक्याश्यन किया एक है और बहुत क्या माना आब ढूंता इ outcome lotus के जला कर च्छीट जलसेट तयाशन टमीड के डिन होगे से बाद फूल थे निकलते हैं पहले नहीं रहे जो में बन्च में रटाव how को अब इसको दर कर चीज़ को बनाते है यो बाहर का नहीं सबसे पहले इसको निकलना पड़ेगा देख लिजिए यह सब निकलना है इसके अंदर ऐसे फूल रहता है यह भी निकलना है यह पूरा अंदर तक हम गाव में इसको गाई को खिलाते हैं यह बाहर का चीज होता है वह आप में गिरता है बड़े होने के बाद केला बड़े होने के बाद नीच गिरता है उसको लाके गाई को खिला देते हैं गाई लोग बहुत पसंदिये चीज होता है यहां तक करना यह वाइट वाइट दिखाई देता है यहां तक करना है बस काफी है यह निकलना मुश्किल देखिए अभी नहीं इतना निकलना है बस जितना आज़नी से निकलता है तब तक इसको अभी हम आध्य काटेंगे शुरू में को ओए और यह पात है कि यह काला पड़ जाएंगा अब को क्या बोलते हैं इसको काला पड़ता है जैसे बीटोट काटने से काला पड़ता है हाथ इसे काला पड़ जाएगा इसलिए हाथ में थोड़ा सा नारियल तेल में लगाते हूं कोई भी तेल क्यालेगा हम लोग नारियल तेली इस्तमल करते हैं इसलिए नारियल तेल लगा रही ह फिर भी लगेगा हाथ में थोड़ा कम लगेगा दोने से जल्दी हो जाएगी इसलिए तेल लगा रही हम लोग काने में नारियल के तेली इस्तिमाल करते हैं अभी इसको चोटा-चोटा जितना चोटा हो सकते उतना चोटा-चोटा काटना है शुरू मेरा उन्ट से काटेंगे देखें एक आला पड़ गया अभी इसे निकालेंगे फिर चोटो चोटो काटके पानी में डालना है जितना चोटो हो सकते हैं उतना चोटा काट लेजिएगो इसे करके इसको तेल है हाथ में थोड़ा ध्यान से काटना पड़ेगा प्रिजल जाएगा चाको से हाथ में लग सकता है इसलिए थोड़ा ध्यान रहना पड़ता है यान रखना पड़ता है ऐसे चोटो-चोटो काटके न इसको पानी में डालेंगे भी जितना हो सकते चोटो-चोटो काटने वह चोटो-चोटो बन जाता है अंदर लेयर है न ये फूल के अंदर लेयर से ये देखिए ये लेयर है न तो अंदर से इसे काटके ये फ्रेश होने से बहुत अच्छा था ये मैं गाउं से लेकर आएं तुरंत पवदे से निकाल के तुरंत बनाओ गया तो बहुत टेस्टी लगती है और सहत के लिए बहुत अच्छा है एक बहुत अच्छा मतलब बाइरन कंटेंट है इसमें विटमीन सी भी है और कुछ और भी है कुछ तबियत करब होगा तो गाउं में इसका बना के खिलाते हैं लब किड्नी स्टोन वे सब के लिए बहुत अच्छा होता है किड्नी स्टोन में न ये केले का पवदे का डंडा होता है ना नीचे का वह इस्तरमल करते हैं हम और यह इसको भी जितना हो सकते हैं उतना देखिए इसको इसे पानी में डाल देंगे पूरा काटके डाल दूंगे मैं इसको भी ऐसे काटेंगे देखिए काला पड़ गया हाथ यह तेल लगाई ही तो थोड़ा जल दी जाएगा नहीं तो तीन चार तीन तक काला काला रहेगा आप बलॉस पहन के काट सकते हैं इसको चाहे तो हाथ कराब हो रहा है इसे चोटे-चोटे करके काट लीजीगा हम केले का हर चीज खाने में ब केले का केला कच्चा केला भी बनाते हैं सर्जी सांबर सब केले का फूल का बनाते हैं डंडा पाउदे का डंडा जो होता है न क्या बोलते हैं उसको हिंदी में मुझे कुछ-कुछ वर्स पता नहीं है मतलब कुछ-कुछ चीजों को क्या बोलते हैं हिंदी में तो हो सकता है तो आप कमेंट में बता दीजिएगा मुझे सीठना है मुझे नहीं पता उसको डंडे क्या बोलते हैं पउधे का जो जो क्या बोले नीचे का डंडा पता नहीं मुझे हिंदी में क्या बोलते हैं पता नहीं आप कमेंट में बता दीजेगा प्लीज मुझे सीखना है उसको भी बनाते हैं वो किड्नी स्टून के लिए बहुत अच्छा होता है किड्नी स्टून निकलता है उससे सभी लोग उसको बनाते हैं केले को तो बहुत चीज बनाते हैं सामबार बनाते हैं सबजी बनाते हैं क्या नहीं बनाते हैं कि हैं पागा हुआ पागा हुआ केले को भी बनाती है हmbol किicial के लिए और तो तो यहाओ यह अधागा ख़ो यह समय बनाओ खाना सब्जी का हो जाता है यह सब इह हुआ है और रिए बता है कि हमारे अना नारेल का पेट जड़ा यह पहले बता है I am करते हैं लोग खाने में भी काना बनाने में या तेला तलने में कोई भी चीज करना पापड़ो सबस्दों को percentage बनाती वह छोड़ के, आफ्रेन के लिए नार्यल तेल बहुत अच्छा लगता है और इस सब्जास के लिए लिए नार्यल तेल बहुत अच्छा लगता है यह हाथ में लग जाता है तो तेल के बिना नहीं निकलेगा जैसे जाग फ्रूट में सब होता है न इसे उतना ज्यादा नहीं थोड़ा कम कठल में होता है न वैसे थोड़ा कम होता है जैसे दूद बोलते है न उसका वो देखे काई कैसे काला पड़ गया मेरा इसे पूरा ऐसे करके पानी में डलने है वो काला होता है न इसलिए पूरा काट के दिखा दूँगी मैं अपको अभी सब्जी बनाएंगे देखिए पानी से निकाल लिए हमें पानी नीचोड के निकालना है मतलब वो काला वाला पानी बाहर जाए अभी कड़ा ही रखी हूं ग्राम करने के लिए जैसे कि मैं पहले बताया है हम लोग मारियल ते है ना कि Groß पान श्पून तक टेल डाल सकते है इतना डाल दिया हमारा खाने में थेल बहुत कम लगते हैं फिर बहूं श्चा स्बजी कूच कूच्चे सूकसब्स जादा इरे सभी चार-पांच कमच डाल सकते हैं पिस इस कि एक गरम होने दीजिए इसमें लाल मिर्ची डाल देंगे चोटे-चोटे-चोटे टुकड़ा करके लाल मिर्ची एक लाल मिर्ची डाल दिया वस्टेस्ट के लिए उसके बाद दो चमच उरद की डाल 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 रहे हैं इतना सा दो चमच काफी है उसके बाद दो चमच सर्सों जो तड़का के लिए समझ करते हैं ना सर्सों इसको थोड़ा गरम होने दीजिए चर्ड़ा करते हैं यहां आ एक सब्टभा स्कंट मॊंस्टार मोर्मि दयार का है सबको भी पता लगए इंड को आ हुआ द लाल होने के बाद के चिटट चिट ख जाएंगा नहीं तो नहीं तर उसल नहीं होता है ने हल सर्सों ने के लिए उरॉप द लाल हो जाएगा LA कि वेड़ देर तब करकना पड़ता है है हुआ है और अब बताए ना केले का पौधे का हम सामबर बनाते वो क्या इंग्लिश में स्टेम बोलते हैं कि उसको हिंदी में क्या बोलते हैं यह आप कमेंट में बता दीजेगा मुझे क्या बोलना समझ में नहीं आए मेरे बेटी ने बता हो जो हिंदी में नहीं आता है उसको इंग्लिश वर्ड में बता हो स्टेम बोलते हैं ने इंग्लिश में वो स्टेम को हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता उसका नाम प्लिस बता दीजे कमेंट में मैं भी सीख लूँगी बाद में एगली बार में पता दूँए तो तो यह देखिए चिट चिट आवा जा गए सरसों का देखिए सब्सक्राइब के बाद इसको डाल दूँए विए मेरे हाथ देखिए इतना काला परज़ेग्याइग्याइग्याइग्याइग्याइग्याइग्याइग् यह इसको थोड़ा सा इसे गुमा देजिए इसके अंदर खटा चीज डालना है आप इमली का रस भी चलेगा इमली का रस डाल सकते हैं मैं क्या डाल रही हूं यह बटर मिल्क हैं बटर मिल्क को हिंदी में क्या बहुत है मत्ता है कि चार्च कुछ नहीं पता मैं सीखी हूं म स्टनी के जब में हिंदी शीकितों अप्टा चीज़ पालता है यह यह ग्लास thuk घटा चीज़ नहीं घटा होने के लिए अप इमलीकरस भी मिला सकते हैं इसमें इसके बदले यह तो इमलीकरस डाल दीचेगा यह पूरे ग्लास डाल दिया मैंने क्योंकि यह काला पढ़ने वाला चीज चाह बोलते हैं आप इसको हिंदी में वह भी मुझे नहीं पता जैसे बीट रोट सब में होता है जो काला पढ़ने वाला इसलिए मट्टा डालना पता है और इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अंसर जो आपको चाहिए और एक टुकड़ा इतना बड़ा टुकड़ा गूट डाल रही हूं है मीठा के लिए मतला सब चीज होना चाहिए कट्टा नमक मीठा और तीका के लिए लाल मिर्ची पौड़र डाल रही है हम लोग ज्यादा तीका नहीं काते हैं इसलिए आपको ज्यादा तीका चाहिए तो ज्यादा डाल दीजिए मैं बस एक चमच डाल रही हूं इससे ज्यादा नहीं थोड़ा सा हल्दी पौड़र भी डालते हैं इसको एक चमच हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं इसमें सब मिलाके और आधा गलस पानी डाल रहे हैं बस ज्यादा पानी नहीं डाला है आधा ही गलस इसको सब मिलाएं अच्छे से मिलाके अधित तोड़ा तेज आंच में पकाएंगे और धक्के पकाएंगे अजिसे धक्के पकाएंगे थोड़ी देर तक करें से तेज आंच में रहने दिए बाद में सिम्पे कर दिए यह ना केले का फूल के अंदर यह रहता है यह अभी फ्रेश्ट अब शर्ष्ट नहीं है मैं से लेकिया है तो यह फ्रेश्ट नहीं वह दिन हो गया ञे अगर फ्रेश्ट तोर ते ही यहीकाल थैं कैसी के अंदर प्ता व बहुत मेठ रहता है आँ मोग बच्छ्पन में इतना पीटे इसको निकालके के इसको निपल के पीटे थैसे लग बच्चों का केल जो बच्छमन में गाउं में होता है तो अच्छा रहता है कि इसे पकाने के लिए रखेंगे इससे डखके रखेंगे अभी सिम्मर पर डाल रहें है थोड़ी देर तक की डाल रहें देखिए एक बर आचे हाथ चला लीजिए इसमें बीच बीच में ये पानी सोकने तक तब तक ये पक जाएगा बहुत जल्दी पक जाता है चोटा-चोटा खटा हुआ है न तो बहुत ज कि अब देखिए हो गया होने वाला दो बार मैं चला ही हूं इसको हाथ से इससे अभी पूरा पानी सब सूख गया ये भी पक गया तो अच्छे से अभी इसके अंदर नारियल घीज के डालेंगे इससे नारियल डालते हैं दिना नारियल का अच्छा नहीं लगता है नारियल डालके ही अच्छा लगता है इससे नारियल डालके मिलाएंगे उच्छे से दो मिनिट रखेंगे नारियल भी थोड़ा सा पक जाए अच्छे से सब्जी बन गया है सुखा सब्ची यह चावल के साथ ना बहुत अच्छा लगता है बहुत टेस्टी लगता है यह लब सब टेस्ट है इसमें परस हो गया वी बंद कर देते हैं चावल के साथ काएंगे ऐसके चाहए्टा आप रोटी के सात बहुत आ सकते अचरिया के सब्पर हम लोग चावल काते हैं ने हमारा चावली जादा है तो यह कॉली चावल के लिए बहुत अच्छ लगता है आपको ये वीडियो कैसा लगा बता दीजिए अच्छा लगा तो लाइक करना मत बुलिएगा आपके दोस्तों को शेर कर दीजिए फ्रेंड्स को और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए आगे भी इसे कुछ वीडियोस बना दूंगी बनाओंगी में अच्छ वीडियो अच्छ एच्छ खाना हमारा करनेड़का काना है यह मंगलु रूश यहां भी में बनाते हैं लग रहे मुझे लाज़ा जाता है वहां तो यह पक्का बनता है अमारे केले का पहुते जाता यह इसलिए बन रहा है लोग घर में जो मिलता है उसमें इक न बनाते हैं तो आगले वीडियो में मिलते हैं आज के लिए इतना ही है तब तक के लिए धनिवाग थैंक यू